हेलो फ्रेंग्स इस शुबम है और आपको बताने वाला हूं कि CLI और GUI में क्या अंतर हैं क्या देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं CLI का मतलब होता है कमांड लाइन इंटरफेस मतलब यह देखिए पहले एक्चुलि पहले कर था वहां पर में मतलब होता था वहां पर जो काम होता था वहां पर कमांड के थिल्व होता है अगर आप Linux को क्या आप लिनुक्ति सिस्टम के बात करें तो पर सारे काम क्मांड को यूज करता हूं तो मुझे मालूम है किस ताइप से जो CLI को है वह करता है लेकिन अबकर जो हम अब अब कर सकते हैं लेकिन विंडोस में आपके पास option है कि आप उसको CLI के थ्रू भी यूज कर सकते हैं कासी कुछ काम कमांड दे कर सकते हैं अगर ग्राफिक यूजर ईटरसे यान्न की यूजर एक्ष़ली ग्राफिक के थ्रू जो है टास्क कर सकता है जिसे आपको माई कम्प्यूटर पर जाना है तो पर क्लिक करना है पर आपको चले जाएंगे डेक्स टोप पर यह देक्स टोप पर आएगा अगर आपको वापस पिछ आना है तो इसे लिए काम करता है इसके लाँ इसके लाँ लाइनेक्स है वह जो है काफ़ी नगा ओर अप्लेटिंग सिस्टम से वदा यूज के आता है जो बड़ी कंपनियो में वह एक्शुली पुरा CLI है हाला कि वो के GUI बेस्ट फंक्शनलिटी आपको प्रवाइड करवाता है लेकि लोग फिर भी उस पे Command Line पे काम करते है उसमें एक्शुली हटीज के Command है और वो जो है काफी कीव वॉचिं माई वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज गाई वीडियो को लाइक करें वीडियो से रिलेटर कुछ भी क्यों एजी तो कमेंट करें चैनल सब्सक्राइब कर नाम के बिलेगे